cbse बोर्ड परीक्षाओं के पिछले दो साल के एक्सपीरियंस ने काफ़ी कुछ हमें सिखा दिया है। इसी को देखते हुए cbse ने इस साल 2021-22 में खासकर जो बोर्ड एग्जाम होने जा रहे हैं क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए, उसके लिए एक डिफरेंट पॉलिसी ऑप्ट की है और एग्जाम्स को दो सेगमेंट में डिवाइड किया है, Term 1 Term 2। आप सबको पता है Term 1 का जो एग्जाम है वो एमसीक्यू बेस्ड होगा, पर ये एमसीक्यू बेस्ड जो एग्जाम है उसमें से कितने क्वेश्चंस आएंगे सब्जेक्ट वाइज, कितना समय, समय तो सबको पता है 90 मिनट्स का होगा, पर क्वेश्चंस के कैसे कैसे टाइप्स होंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चंस क्या होंगे, तो एक sample paper की जरूरत थी। Sample paper आप सब के आपके सामने यहाँ पर आ चुका है। ये देख रहे हैं आप लोग cbse की वेबसाइट, यहाँ पर आप लोग सीधे जाइएगा cbse.gov.in जैसा कि आप देख रहे हैं, और इसमें आप एकेडमिक वेबसाइट की तरफ जाइएगा। सबसे लास्ट में जो आपको राइट हैंड साइड पे लिखा है शैक्षणिक वेबसाइट, यहाँ क्लिक करिएगा एकेडमिक वेबसाइट। हालांकि इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, इसे क्लिक करिएगा। क्लिक करते ही यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले जो ऊपर ऑप्शन आ रहा है न्यू सेगमेंट में sample question paper of class 10th and 12th for term 1 exam, इसे क्लिक करिए। क्लिक करते ही यहाँ पर एक लेटर खुलेगा जो कि आज ही रिलीज हुआ है सेकेंड सितंबर को, और इसमें लिखा हुआ ये प्रिंसिपल्स के नाम पर लेटर है जिसमें दो लिंक प्रोवाइड की गई है। ये लिंक भी मैं आपको दे दूंगा, चाहे आप मोबाइल में देख रहे हो या डेस्कटॉप में। इस लिंक को क्लिक करके आप सीधे अपने सब्जेक्ट के सैंपल क्वेश्चन पेपर को चेक कर सकते हैं। सबसे ऊपर class 10th का दिया हुआ है, इसको क्लिक करिए। आप जिस भी क्लास में हो, यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं, उनके सैंपल क्वेश्चन पेपर है और उनकी मार्किंग स्कीम भी दी हुई है साथ में। तो ये अलग अलग सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर हैं। बैक जाएंगे, देखिएगा यहाँ पर अब क्लास ट्वेल्थ, class 12 को क्लिक करते हैं। क्लास 12 के क्वेश्चन पेपर हैं, सब्जेक्ट्स दिए हुए हैं, सैंपल क्वेश्चन पेपर और उनकी मार्किंग स्कीम। इसमें आप कोई भी अपना सब्जेक्ट चॉइस कर सकते हैं। मैं हिस्ट्री को क्लिक कर रहा हूँ, जैसे हिस्ट्री क्लिक किया, आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और अच्छे से इसको स्टडी करिए। यह हिस्ट्री का सैंपल क्वेश्चन पेपर है जो कि 90 मिनट्स का है। तो अलग-अलग क्वेश्चन पेपर को आप लोग एक्सप्लोर करिए, उनकी क्या टाइमिंग है, उनके टाइप्स क्या हैं, उनकी क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या-क्या उनमें जनरल नोटिंग है, क्या इंस्ट्रक्शन है, इन सबको ठीक से पढ़िए और कई बार इन क्वेश्चन पेपर को आप लोग अटेम्प्ट करने की कोशिश करिए। और Term 1 का एग्जाम सबको पता है 90 मिनट्स का होगा, तो यहाँ पर देखिए मैक्सिमम मार्क्स 40 मार्क्स का है। अलग-अलग सब्जेक्ट में अलग-अलग मार्किंग हो सकती है। जैसे कि मैं ज्योग्राफी का पेपर अब चेक करूँ, ज्योग्राफी में भी देखिए 35 मार्क्स का है। तो अलग-अलग सब्जेक्ट में देखिएगा कि, कि जो मार्क्स का जो कैटेगराइजेशन है या क्वेश्चन ऑफ नंबर का कैटेगराइजेशन है वो थोड़ा सा डिफरेंट मिलेगा। टाइमिंग सबकी सेम होगी, ये डेफिनेट है कि 90 मिनट सभी को मिलेंगे, पर क्वेश्चन का जो डिफिकल्टी लेवल है उसके हिसाब से मार्क्स में और क्वेश्चंस के टाइप्स में थोड़े थोड़े डिफरेंसेस हैं, क्योंकि ज्योग्राफी का पेपर जो है वो और 70 मार्क्स का होता है, हिस्ट्री का 80 मार्क्स का होता है। तो Term 1 Term 2 में इस तरह से मार्क्स का डिवीजन है। ये सैम्पल क्वेश्चन पेपर बेहद अहम थे और बहुत इंपॉर्टेंट समय पर बड़े क्रूशियल पॉइंट पर ये रिलीज किए गए हैं। Term 1 और Term 2 में क्या डिफरेंस है, इसको लेके मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक दे दूंगा, वो भी चेक कर सकते हैं। तो इन क्वेश्चन पेपर को जाकर तुरंत आप चेक करिए, इनके लिंक्स मैं फिर से कह रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, आप वहाँ पर जाकर चेक करिए। आप सीधे वेबसाइट पर भी जा सकते हैं और ये मोबाइल और डेस्कटॉप दोनों में अवेलेबल हैं। इसके प्रिंट आउट निकालिए। बस आप लोगों के लिए यही एक इन्फॉर्मेशन थी। आप सबको आने वाले Term 1 एग्जाम के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत उसकी बधाई कि पेपर समय से आपको मिल रहा है। आप लोग उसको एक्सप्लोर करिए। आप सबका यहाँ तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए क्योंकि ऐसी अपडेट मैं बराबर आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद।